जय माता दी दोस्तों, मैं हूं सरिता और मेरे YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, बुद्ध Purnima बौद्ध धर्म में आस्था रखने वाले लोगों का एक बहुत ही प्रमुख त्योहार है, जो कि हिंदू कैलेंडर के अनुसार वैशाख महीने की Purnima तिथि के दिन मनाया जाता है, इसीलिए इसे vaishakh Purnima भी कहा जाता है। कहा जाता है कि इस दिन गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, इसी दिन उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसीलिए केवल हमारे देश में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में लोग बुद्ध Purnima को बड़ी धूमधाम के साथ मनाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि वर्ष 2021 में बुद्ध Purnima किस दिन है, Purnima की तिथि कब से लेकर कब तक रहने वाली है। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि बुद्ध Purnima लोग क्यों मनाते हैं। पहले जान लेते हैं बुद्ध Purnima की तिथि के बारे में। दोस्तों, बुद्ध Purnima की तिथि है 26 मई 2021 को बुधवार के दिन। Purnima की तिथि प्रारंभ हो रही है 25 मई 2021 को रात आठ बजकर बीस मिनट से और यह तिथि समाप्त हो रही है 26 मई की शाम चार बजकर चालीस मिनट पर। अगर बात करें बौद्ध Purnima के महत्व के बारे में तो दोस्तों माना जाता है कि भगवान बुद्ध भगवान विष्णु के नौवें अवतार हैं, इसीलिए हिंदुओं के लिए भी यह दिन बहुत ही खास है, बहुत ही पवित्र है। इसलिए बहुत सारी जगह पर आज के दिन अनेक तरह के समारोह आदि के आयोजन भी किए जाते हैं। खासकर बुद्ध Purnima के दिन बौद्ध घरों में दीपक जलाए जाते हैं। इस दिन फूलों से घरों को सजाया जाता है, धार्मिक काम किए जाते हैं और इस दिन खासकर मिष्ठान, सत्तू, जल से भरे हुए घड़े का और कपड़ों का दान किया जाता है। पितरों को तर्पण करने के लिए बुद्ध Purnima की तिथि बहुत ही शुभ है, बहुत ही खास है। ऐसी भी मान्यता है कि बुद्ध Purnima का जो संबंध है वो केवल बुद्ध के जन्म से ही नहीं है, बल्कि इस Purnima तिथि को कई वर्षों तक लगातार वन में भटकने और कठोर तपस्या करने के बाद बोध गया में बोधि वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध को सत्य का ज्ञान हुआ था। कहा जा सकता है कि इस दिन ही उन्हें बुद्धत्व की प्राप्ति भी हुई थी। vaishakh Purnima का दिन था, इसीलिए यह तिथि बहुत ही खास बन गई। दरअसल ज्ञान प्राप्ति के लिए राजकुमार सिद्धार्थ अपना सारा राजपाट छोड़कर, अपनी रानी को छोड़कर बुद्ध बन गए थे, सिर्फ ज्ञान की प्राप्ति के लिए। और उन्होंने इस ज्ञान को प्राप्त करने के लिए अनेकों वर्षों तक कठोर तपस्या की थी। बहुत सारे कष्टों का सामना उन्होंने किया था और अंत में उन्हें vaishakh Purnima के दिन बोधि वृक्ष के नीचे इस ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जिसके बाद उन्होंने इस ज्ञान के प्रकाश से पूरी दुनिया में एक नई रोशनी पैदा की और vaishakh Purnima के दिन ही कुशीनगर में उनका महापरिनिर्वाण भी हुआ था।
बुद्ध Purnima को केवल हमारे देश में ही नहीं मनाया जाता, बल्कि Nepal, Singapore, Vietnam, Thailand, Japan, Cambodia, Malaysia, Sri Lanka और इंडोनेशिया जैसे बहुत सारे देश हैं जहां पर बुद्ध Purnima के दिन बुद्ध जयंती मनाई जाती है। इसलिए बुद्ध Purnima के दिन भगवान बुद्ध के सम्मान में जितने भी बौद्ध अनुयायी हैं, उनके साथ साथ सभी हिंदू लोगों को भी एक दिया उनके सम्मान में उनके नाम से जरूर जलाना चाहिए। दोस्तों, यह थी आज की जानकारी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर रोज अपलोड होने वाली वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके।